Rage on that beat, going crazy.
Hello तो friends, Azra H T here. So hope you all are fine. So काफ़ी टाइम से हमारे चैनल के ऊपर smartphone की unboxing की वीडियो नहीं आ रही थी। तो आज की वीडियो के अंदर हम unboxing करने जा रहे हैं एक smartphone को लेके, जो कि techno का smartphone है और यहाँ पे इसका जो मॉडल नंबर है spark 6 Go के नाम से आपको ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और पाकिस्तानी मार्केट के अंदर ये फ़ोन रिसेंटली लॉन्च किया गया है और जो मेरे पास फ़ोन का वेरिएंट है वो टू जी बी रैम और thirty two G B internal storage के साथ अवेलेबल हो जाएगा। और इसके साथ आपको जो थ्री वेरिएंट लॉन्च किए गए हैं इस फ़ोन के, आपको two G B RAM, three G B RAM और फोर जी बी रैम के साथ ये फ़ोन मार्केट के अंदर अवेलेबल होने वाला है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन को लेके तो इस फ़ोन की जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा कम है और अपनी पूरी प्राइस कैटेगरी के अंदर ये पूरा जो है डेफिनेटली आपको एक डिसेंट जो स्पेसिफिकेशन है और डिसेंट क्वालिटी जो है वो आपको प्रोवाइड करके देने वाला है। बाकी डिटेल्स आगे जाके आप शेयर करते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा। और जहाँ तक रही इसकी प्राइस को लेके बात, तो वो भी आज की वीडियो के अंदर हम इसके साथ आपके शेयर करने वाले हैं। और इसके साथ ही अगर आपने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लें, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन में क्लिक कर लें ताकि जैसे हम चैनल के ऊपर कोई वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले उसको मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं with its unboxing. So this is Tecno Spark 6 Go और इसके जो बॉक्स है वो आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। सबसे पहले जो मैंने इस बॉक्स की चीज़ नोटिस की है कि इसका जो डिज़ाइन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा देखने को मिल जाता है, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, जो कि आपको एक मल्टी शेड्स के ऊपर दिया गया, मल्टी कलर्स के ऊपर अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पे आपको येलो एंड ब्लू कलर का जो कंट्रास्ट है वो दिया गया है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसकी फ्रंट साइड की लुक को लेकर, तो आपको यहाँ पे techno की जो ब्रांडिंग है वो देखने को मिल जाती है। यहाँ पे इस, अ, फ़ोन का मॉडल नंबर मेंशन किया गया है जो कि spark 6 Go के नाम से आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और इसकी शॉर्ट डिटेल्स को लेके बात कर लें जो कि आपको इस बॉक्स की लेफ्ट साइड के ऊपर देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको 6.2 इंचेस का स्क्रीन साइज दिया गया है जो कि डॉट नॉच स्क्रीन होने वाला है। और यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की battery दी गई है। आपको जो मेन कैमरा है इसका वो 13 मेगापिक्सल का दिया गया है, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो फिंगरप्रिंट सेंसर है इसका इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और यहाँ पे जल्दी से इस बॉक्स को अनरैप कर लेते हैं और चेकआउट करते हैं कि फर्दर जो इस बॉक्स के अंदर जो डिटेल्स हैं वो हमें क्या मेंशन हो जाती हैं। सो यहाँ पे सबसे पहले मैं एक चीज़ इंक्लूड करना चाहूँगा, वो ये है कि इसकी जो वारंटी है वो आपको थर्टीन मंथ्स की देखने को मिल जाएगी। इसका मतलब है आपको इसकी जो वारंटी है वो वन ईयर प्लस एक मंथ जो है वो इंक्लूड आपको देखने को मिल जाएगा। सो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी बात है इसकी। सो जल्दी से इस बॉक्स को देख लेते हैं और इसकी चेकआउट करते हैं कि फर्दर इस बॉक्स के अंदर जो डिटेल्स हैं वो हमें क्या अवेलेबल हो जाती है। सो ये जो बॉक्स है वो यहाँ पे अनबॉक्स हो चुका है और सबसे पहले इसका जो फ़ोन है वो आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आपको एक ब्लू कलर के अंदर दिया गया है और ये एक पर्पल शेड का जो डिज़ाइन है वो आपको अवेलेबल हो जाता है यहाँ पे और काफ़ी ज़्यादा एक ग्लॉसी लुक प्रोवाइड कर देता है। और यहाँ पे इसकी जो शॉर्ट डिटेल्स हैं वो आपको इसके ऊपर अवेलेबल हो जाती है। जल्दी से इस फ़ोन को हम ऑन कर लेते हैं और देखते हैं कि फर्दर जो डिटेल्स है वो इस फ़ोन के ऊपर हमें क्या देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपको techno की जो ब्रांडिंग है वो यहाँ पे ऑन हो चुका है ये फ़ोन। इसको साइड पे रख लेते हैं जब तक ये ऑन होता है। सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं इस बॉक्स की डिटेल को लेके। यहाँ पे इसकी जो बुकलेट है वो दी गई है। तो यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर हमें इसका जो केस है वो दिया गया है, जो कि आपको वाइट कलर के अंदर ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। और इसकी क्वालिटी को लेके बात करूँ तो एक काफ़ी ज़्यादा एक हार्ड टाइप का जो डिज़ाइन है वो आपको ईजिली प्रोवाइड कर देता है ये। और एक काफ़ी ज़्यादा एक डिसेंट क्वालिटी जो है वो भी आपको इजीली प्रोवाइड करने वाला है। तो इसको साइड पे रख लेते हैं और यहाँ पे आपको एक वारंटी कार्ड भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपको थर्टीन मंथ्स की जो वारंटी है वो ये इजीली प्रोवाइड कर देगा। यहाँ पे फर्दर डिटेल्स की बात कर लें इस बॉक्स को लेके, तो यहाँ पे आपको इसका जो चार्जर है वो दिया गया है। टेन what का चार्जर इजीली अवेलेबल हो जाएगा, जो कि फास्ट चार्जिंग तो आएगा इस नहीं कर पाएगा, लेकिन आपको एक डिसेंट क्वालिटी जो है चार्जिंग की वो आपको ईजिली प्रोवाइड कर देगा। और यहाँ पे बात कर लें इसकी फर्दर डिटेल्स को लेके, तो यहाँ पे आपको इसकी जो वायर है वो देखने को मिल जाती है, जो कि एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट है। और इसकी भी क्वालिटी की लेके बात कर लूँ तो एक डिसेंट क्वालिटी जो है वो आपको इजीली प्रोवाइड करके देने वाला है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात इस फ़ोन को लेकर यह है कि आपको इस फ़ोन के साथ आपको एक हैंड फ्री का ऑप्शन जो है वो भी इजीली देखने को मिल जाता है, जो कि आपको मोस्टली दूसरे phones के अंदर जो है वो देखने को नहीं मिलता, जो कि एक प्लस पॉइंट भी मैं कह सकता हूँ इस फ़ोन को लेके। तो अब हम बात कर लेते हैं कुछ इस फ़ोन के प्रैक्टिकल यूज़ को लेके। तो इस फ़ोन को मैंने प्रॉपरली ऑन कर लिया है और यहाँ पे इसके ऊपर काफ़ी चीज़ें मैंने डाउनलोड भी कर ली है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं pubg को लेके बात करूँ तो pubg को मैंने थोड़ा बहुत इसको टेस्ट किया और यहाँ पे pubg से रिलेटेड मुझे जो प्रॉब्लम है वो फेस करने को नहीं मिल रही थी। और यहाँ पे जितनी एक्सपेक्टेशन मुझे इस फ़ोन से थी गेमिंग से रिलेटेड, और उससे काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी जो परफॉर्मेंस है इसने मुझे प्रोवाइड की है। और यहाँ पे मीडियम सेटिंग्स के ऊपर आप इस फ़ोन के अंदर pubg ईजिली प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की प्लस पॉइंट को लेकर, जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, वो ये है कि यहाँ पे इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो बहुत ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसकी फेस आईडी को लेके, तो फेस आईडी भी प्रॉपरली वर्क कर रही है, लेकिन यहाँ पे सम केसेस जो लेटेंसी है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर मैं ओवरऑल एक्सपीरियंस की बात करूँ तो एक डिसेंट क्वालिटी जो है लॉक स्क्रीन की फेस आईडी वो आपको इजीली प्रोवाइड करके देने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले को लेके। तो इस फ़ोन का जो स्क्रीन साइज़ है वो आपको 6.52 इंचज़ का दिया गया है, जो कि एक I P S L C D है। और यहाँ पे इस फ़ोन का जो रेजोल्यूशन है वो आपको 720p का जो रेजोल्यूशन है वो ये फ़ोन इजीली प्रोवाइड कर देगा। यहाँ पे इस फ़ोन के वॉलपेपर एक्सपीरियंस को लेके बात कर लूँ और इसके ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी को लेके बात कर लूँ तो क्वालिटी जो है इस फ़ोन के डिस्प्ले की वो आपको काफ़ी ज़्यादा एक डिसेंट क्वालिटी जो है वो ये फ़ोन प्रोवाइड कर देता है। और यहाँ पे एक एच डी डिस्प्ले आप कह सकते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले को। यहाँ पे वॉलपेपर एक्सपीरियंस जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी क्वालिटी के आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की ओवरऑल बॉडी को लेके, तो इस फ़ोन की जो ओवरऑल बॉडी है फ्रंट साइड को लेके बात कर लें तो फ्रंट साइड के ऊपर आपको किसी भी किस्म की जो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन है ग्लास को लेके वो देखने को नहीं मिलती। यहाँ पे आपको एक सिंपल ग्लास दिया गया है। और यहाँ पे आपको बैक साइड को लेके बात कर लें तो बैक साइड जो है इस फ़ोन की वो आपको प्लास्टिक के अंदर देखने को मिल जाती है, जो कि आपको ग्लॉसी लुक ईजिली प्रोवाइड करके देने वाली है। यहाँ पे इसकी जो ओवरऑल बैक साइड है वो आपको एक रिमूवेबल देखने को मिल जाती है। इसका मतलब है कि आप इसको बैक जो है वो ईजिली रिमूव भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इसकी जो battery है वो नॉन रिमूवेबल है, आप इसको रिप्लेस नहीं कर सकते। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ बैक साइड को ही लेके तो बैक साइड के ऊपर आपको कैमरा सेटअप का ऑप्शन दिया गया है, जो कि dual camera setup है। और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बैक साइड के ऊपर आपको एक स्पीकर का जो ऑप्शन है वो भी इजीली प्रोवाइड कर देता है, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा लाउड क्वालिटी जो है इस स्पीकर से आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की राइट साइड को लेके, तो राइट साइड के ऊपर आपको एक पावर बटन का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे वॉल्यूम अप एंड डाउन का जो ऑप्शन है वो भी ये फ़ोन ईजिली प्रोवाइड कर देगा। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन के नीचे की साइड को लेकर, तो यहाँ पे आपको एक 3.5 mm का ऑडियो जैक का सपोर्ट दिया गया है। और यहाँ पे आपको एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया गया है, जिसके थ्रू आप इसको इजीली चार्ज कर सकते हैं, जो कि फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करने वाला। अब हम बात कर लेते हैं इस फोन के कैमरा सेटअप को लेके। तो बैक साइड के ऊपर आपको dual camera setup का ऑप्शन दिया गया है। जो मेन कैमरा है इस फोन का वो आपको 13 मेगापिक्सल का प्रोवाइड करके देने वाला है। और यहाँ पे आपको जो सेकंड कैमरा है इस फोन का वो QVGA camera है, जो कि AI camera का सपोर्ट करने वाला है। और यहाँ पे जो फ्लैश है इसका वो आपको क्वाड फ्लैश की जो सपोर्ट है वो भी इजीली प्रोवाइड करके दे देगा। यहाँ पे बात करें इस फोन के फ्रंट कैमरा सेटअप को लेके, तो यहाँ पे फ्रंट साइड के ऊपर आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। और यहाँ पे आपको प्लस पॉइंट फ्रंट साइड को लेके ये है कि यहाँ पे आपको फ्लैश का सपोर्ट भी इजीली प्रोवाइड करके देने वाला है। और यहाँ पे इसके सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के ओवरऑल कैमरा के सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस को लेके बात कर लें तो यहाँ पे आपको वीडियो मोड दिया गया है, एआई कैमरा का मोड दिया गया है, ब्यूटी मोड दिए गए हैं, बुके मोड अवेलेबल हो जाता है इस फ़ोन के अंदर। यहाँ पे पैनोरामा आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बैक साइड के कैमरे से अगर मैं बात करूँ 13 मेगापिक्सल का है, लेकिन आप एक डिसेंट क्वालिटी जो है इस फ़ोन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इस फ़ोन से आप ज़्यादा बड़ी एक्सपेक्टेशन नहीं रखें इस फ़ोन के कैमरा सेटअप को लेके। उसका रीज़न ये है कि ये फ़ोन एक मिड रेंज फ़ोन है और अगर आप इस फ़ोन के कैमरा को कंपेयर करें सेम इसी प्राइस रेंज की कैटेगरी के ऊपर किसी दूसरे smartphone से कंपेयर करें तो आपको एक डिसेंट क्वालिटी की इमेज जो है वो देखने को मिल जाएगी।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है tecno spark 6 go के फ्रंट कैमरे से।
जो कि 8 मेगापिक्सल का कैमरा है और इसकी जो क्वालिटी है वो आपको इस तरह की देखने को मिल जाएगी। जो कि फ्रंट कैमरा है वो वाइड एंगल कैमरा है और यहाँ पे आपको थोड़ी सी शेकीनेस आपको इस कैमरा सेटअप से रिलेटेड आपको देखने को मिल सकती है। और आप मुझे कमेंट करके बताएं आपको इसकी फ्रंट कैमरे की जो क्वालिटी है वो किस तरह की लगी। और एक और चीज़ मैं इस वीडियो में कवर अप करना भूल गया था, मैं एडिट कर रहा था वीडियो को तो मैंने जब देखा यहाँ पे आपको मैंने बैटरी टाइमिंग जो है इस फ़ोन की वो मैंने डिस्कस नहीं की थी। यहाँ पे इस फ़ोन की जो बैटरी है वो आपको 5000 mAh की देखने को मिल जाएगी और आप इजीली 2 दिन तक यूज़ कर सकते हैं अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं। अगर आप इसको गेमिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं इस फ़ोन को तो आप इसको ईजिली एक दिन तक यूज़ कर सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की ओवरऑल कैमरा सेटअप को लेके तो इसका जो फ्रंट साइड का कैमरा है उसकी क्वालिटी आपको किस तरह की लगी आप मुझे कमेंट करके बताएं और वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
अब हम बात कर लेते हैं इस फ़ोन के चिपसेट को लेके। तो इस फ़ोन के अंदर आपको चिपसेट जो है वो मीडियाटेक का MT6761 का चिपसेट दिया गया है, जो कि एक डिसेंट परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कर देगा। अगर हम गेमिंग को लेके बात करूं तो यहाँ पे pubg को मैंने पर्सनली टेस्ट किया है मीडियम और स्मूथ सेटिंग्स के ऊपर। तो लेटेंसी जो है वो आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे अगर आप इसको लो सेटिंग्स के ऊपर प्ले करेंगे तो आपको एक डिसेंट स्मूथ गेम प्ले देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो ग्राफिक्स की बात करूँ, ओवरऑल एक्सपीरियंस की बात करूँ pubg के ऊपर, तो आपको लेटेंसी जो है वो थोड़ी बहुत फील होने वाली है, क्योंकि टू जी बी रैम जो है इस फ़ोन के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे अगर आप इसकी रैम्स को इंक्रीज़ करवाते हैं, दूसरे वेरिएंट लेते हैं इस फ़ोन के, तो हो सकता है आपको थ्री जी बी और फोर जी बी रैम के जो वेरिएंट है उसके ऊपर जो मीडियम सेटिंग्स के ऊपर आप इजीली प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एसफॉल्ट 8 को भी लेके, तो एसफॉल्ट 8 के अंदर आपको लेटेंसी फील नहीं होने वाली, वो आपको डेफिनेटली एक स्मूथ जो है प्ले आपको देखने को मिलने वाला है उस गेम के ऊपर। सो ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है इस फ़ोन का वो आपको एक डिसेंट देखने को मिल जाएगा। जहां तक रही इस फ़ोन की प्राइस को लेके बात, तो इस फ़ोन की जो प्राइस है पाकिस्तान के अंदर 15,000 के करीब आपको देखने को मिल जाएगा ये फ़ोन, और 15,000 की प्राइस है। अगर आप इसको ऑफलाइन मार्केट से परचेज करते हैं तो आपको डेफिनेटली थोड़ी बहुत जो प्राइस है वो कम देखने को मिल सकती है। सो, अगर आप इसको परचेज़ करने में इंटरेस्टेड हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल हो जाएगा, आप वहां से जाके इसको इजीली परचेज़ कर सकते हैं। और मुझे कमेंट करके बताएं आज की वीडियो आपको कैसी लगी, और अगर मैंने कोई चीज़ मिस कर दी है तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन के ऊपर पूछ सकते हैं। अगर आप इस फ़ोन को यूज़ भी कर रहे हैं तो मुझे अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो भी आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के ऊपर शेयर कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, पीस।